तो जब आप लोग क्लास टेन से class 11 के अंदर आते हो तो आप सभी लोग के सामने तीन स्ट्रीम चूज़ करने के लिए होती है, चाहे आप लोग साइंस लो, कॉमर्स लो या फिर आर्ट्स लो। और इन तीनों स्ट्रीम को लेने के लिए आप लोग को एक फिक्स परसेंटेज लानी पड़ती है अपनी क्लास टेन के अंदर। उसी के बेस पे आप लोग को यहाँ पे class 11 के अंदर एडमिशन मिलता है। आप लोग अपने स्कूल में जाकर के जिस भी स्कूल में एडमिशन लेना चाहते हो वहाँ पे एक परसेंटेज क्राइटेरिया फिक्स करी जाती है कि अगर आपकी इतनी परसेंटेज आएगी तो ही आप लोग को साइंस मिलेगी, अगर आपकी इतनी आती तो ही कॉमर्स मिलेगी और आपकी इतनी आती तभी आपको आर्ट्स दी जाएगी। तो इस चीज़ को लेकर के बच्चे काफ़ी ज़्यादा परेशान होते हैं कि भैया कितनी परसेंटेज हमें लानी पड़ती है साइंस लेने के लिए, कितनी कॉमर्स लाने के लिए, क्योंकि आप लोग का मन होता है साइंस लेने का, लेकिन अगर आपकी परसेंटेज कम रह जाती है तो उस कंडीशन में आप लोग साइंस को नहीं ले पाते हो। तो आज के इस वीडियो में हम इसी चीज़ के ऊपर बात करने वाले हैं कि आप सभी लोग को कितनी परसेंटेज मिनिमम रखनी चाहिए किसी भी स्ट्रीम को लेने के लिए। हम यहाँ पे दोनों स्कूल को कंसीडर करेंगे, चाहे आप लोग प्राइवेट स्कूल में एडमिशन लेना चाहते हो, चाहे आप लोग गवर्नमेंट स्कूल में एडमिशन लेना चाहते हो। लेकिन आप सभी लोग को मैं कुछ डिफरेंस बताऊंगा और कुछ बातें बताऊंगा। अगर आप लोग दिल्ली के स्टूडेंट हैं तो भी आप लोग को एक प्रो टिप देने वाला हूँ जो कि आप लोग को बहुत ज़्यादा काम आए। शुरुआत करेंगे कि आप लोग अगर प्राइवेट स्कूल के अंदर एडमिशन लेना चाहते हो class 11th में तो उसके अंदर आप लोग की कितनी परसेंटेज की रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि यहाँ पे एक बात का ध्यान देना कि प्राइवेट स्कूल की जो परसेंटेज की क्राइटेरिया वो थोड़ा सा ज़्यादा होता है गवर्नमेंट स्कूल के मुकाबले। गवर्नमेंट में आप सभी लोग को थोड़ी सी छूट दी जाती है, लेकिन प्राइवेट स्कूल के अंदर आप लोग को थोड़ा सा यहाँ पे जो है वो ज़्यादा परसेंटेज लानी पड़ती है किसी भी स्ट्रीम को चूज़ करने के लिए। तो यहाँ पे स्क्रीन में आप लोग देख सकते हो कि साइंस स्ट्रीम को लेने के लिए आप लोग को मिनिमम जो परसेंटेज की रिक्वायरमेंट है वो 80% से ज़्यादा ही होती है प्राइवेट स्कूलों में। अब फिर से आपको एक बार बताना चाहता हूँ कि स्कूल टू स्कूल निर्भर करता है, थोड़ा बहुत फ्लक्चुएट हो सकता है कि आप लोग के इससे कम भी परसेंटेज में आप लोग को एडमिशन मिल सकता है या फिर इससे ज़्यादा में भी मिल सकता है, लेकिन ये स्कूल टू स्कूल निर्भर करता है। लेकिन इससे ज़्यादा आप लोग की परसेंटेज की रिक्वायरमेंट नहीं जाती है अधिकतर स्कूलों में, 80% से ज़्यादा आप लोग की आनी चाहिए एग्रीगेट। और एक बात का इसके अंदर ध्यान देना कि मैथ्स और साइंस के अंदर आपके कम से कम 85 प्लस होने चाहिए साइंस स्ट्रीम को चूज़ करने के लिए प्राइवेट स्कूलों में, ठीक है। और दूसरा आपका यहाँ पे जो कॉमर्स वाले बच्चे हैं, कॉमर्स जो कि लेना चाहते हैं class 11th में, उन बच्चों को यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा 75% लानी पड़ती है। इससे कम में हो जाता है, 70% का यहाँ पे मिनिमम माना जाता है, लेकिन फिर भी हम मान के चले कि 75% से आप लोग की एग्रीगेट होनी चाहिए। और 80% पार कभी भी कॉमर्स वाले बच्चों का नहीं जाता है। हाँ, इक्का दुक्का स्कूल कोई हो सकता है, लेकिन अधिकतर स्कूलों में 80% से कम में आपको यहाँ पे कॉमर्स स्ट्रीम मिल जाती है। अगर आपकी 80% से कम है, 70% हुआ, 75% हुआ, इससे ज़्यादा नहीं जाती। लेकिन अगर आपको मैथ्स सही है तो मैथ्स के अंदर आपके कम से कम 70 टू 75% होने चाहिए, 75 मार्क्स होने चाहिए 100 में से, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान देना कॉमर्स स्ट्रीम के अंदर ज़्यादा आप लोग का इसके अंदर जो है वो 80 पार नहीं होता कभी भी। थर्ड, ह्यूमैनिटीज़ जो कि आर्ट लेना चाहते हैं बच्चे class 11th में, उन बच्चों को यहाँ पे सिक्सटी फाइव परसेंट प्लस आनी पड़ती है। वैसे सिक्सटी सिक्सटी परसेंट में उनका काम हो जाता है। उन बच्चों की बात कर रहा हूँ जो बच्चे एक फिक्स सब्जेक्ट को पढ़ना चाहते हैं। फिक्स का मतलब कि जो कि उनको सिर्फ और सिर्फ तभी मिलता है जब उनकी एक परसेंटेज आती है, जैसे कि इकोनॉमिक्स हो गया, ठीक है। अब इकोनॉमिक्स आपको चूज़ करने के लिए एक जो है यहाँ पे एस एस टी के अंदर यहाँ पे कम से कम आपके सिक्सटी फाइव प्लस होने चाहिए मार्क्स या फिर सिक्सटी प्लस मार्क्स होने चाहिए, तभी आपको यहाँ पे इकोनॉमिक्स मिल सकती है। वरना तो आर्ट्स तो बच्चे सभी बच्चे ले लेते हैं, क्योंकि यार इसके अलावा और कोई तो उनके पास मौका नहीं होता देने का। तो यहाँ पे आर्ट्स सभी बच्चों को मिल जाती है अगर उनके परसेंटेज रिक्वायरमेंट कम होती है। तो इस कंडीशन में आप लोग को यहाँ पे कम से कम इतनी परसेंटेज आनी चाहिए जिसमें आप लोग यहाँ पे अपने मनपसंद के जो सब्जेक्ट है उनको भी चूज़ कर सकते हो, जो कि आर्ट्स के अंदर भी फिक्स होते हैं और उन्हीं बच्चों को मिलता है जिनकी एक परसेंटेज होती है, ठीक है। तो यहाँ पे प्राइवेट स्कूल में एडमिशन लेने के लिए आप लोग को कम से कम साइंस में एटी परसेंट से ज़्यादा होनी चाहिए, कॉमर्स वाले बच्चों की सेवेंटी फाइव परसेंट तक होनी चाहिए और आर्ट्स वाले बच्चों की सिक्सटी फाइव परसेंट से ज़्यादा ही होनी चाहिए, इससे कम नहीं जानी चाहिए, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान लेते हैं। गवर्नमेंट स्कूल के अंदर आप लोग को एडमिशन लेने के लिए कितनी परसेंटेज की रिक्वायरमेंट होती है। और एक बात और बताना चाहता हूँ, गवर्नमेंट स्कूल के अंदर आप लोग को एडमिशन लेने के लिए जो क्राइटेरिया होगा वो अधिकतर स्कूलों में बहुत ज़्यादा कम होगा। आप लोग को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जो स्क्रीन पे आप लोग देख रहे हो ये यहाँ पे एवरेज निकाला गया है, क्योंकि यहाँ पे इस वीडियो को ऑल ओवर इंडिया के बच्चे देखेंगे, आप लोग को पता है, ठीक है। वो किसी भी स्टेट का बच्चा हो सकता है। तो उस कंडीशन में उसको इतना मान के चलना चाहिए कि इतनी परसेंटेज उसकी होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट यहाँ पे निर्भर करता है कि आप वो कितनी क्राइटेरिया को फिक्स कर रहे हैं। तो इस कंडीशन में आपको मान के चलना है कि गवर्नमेंट स्कूल में एडमिशन लेने के लिए आप लोग को सेवेंटी परसेंट की रिक्वायरमेंट होती है साइंस स्ट्रीम को लेने के लिए। वैसे इससे कम में भी आप लोग का हो सकता है, ठीक है, इससे ज़्यादा आप लोग का कभी नहीं बढ़ेगा गवर्नमेंट स्कूल के अंदर अगर आप लोग एडमिशन लेना चाहते हो, सेवेंटी परसेंट आपकी मिनिमम रिक्वायरमेंट है। दूसरा, कॉमर्स वाले बच्चों को यहाँ पे सिक्सटी फाइव परसेंट लिखा है, सिक्सटी फाइव परसेंट आप लोग की मिनिमम होनी चाहिए कॉमर्स स्ट्रीम को लेने के लिए, इससे ज़्यादा कभी नहीं जाएगी, इस बात का ध्यान देना। इससे कम में आप लोग को एडमिशन मिल जाएगा, इस बात को मान लो बस आप, ठीक है। सिक्सटी फाइव परसेंट आप लोग की होनी चाहिए मिनिमम। थर्ड आपका ह्यूमैनिटीज़ है। ह्यूमैनिटीज़ वाले बच्चों को जो मैंने फिर बताया था कि सब्जेक्ट जो चूज़ करना चाहते हैं उसको लेने के लिए कम से कम फिफ्टी फाइव परसेंट मान के चलना है, इससे कम भी काम हो जाएगा, लेकिन फिफ्टी फाइव परसेंट तक तो आप लोग को मान के चलना है। तो गवर्नमेंट वाले बच्चों के लिए यहाँ पे बता दिया कि साइंस स्ट्रीम लेने के लिए आप लोग को मिनिमम सेवेंटी परसेंट, कॉमर्स लेने के लिए सिक्सटी फाइव परसेंट और आर्ट्स को लेने के लिए फिफ्टी फाइव परसेंट तक आप लोग की परसेंटेज होनी चाहिए क्लास टेंथ में। अब यहाँ पे जो दिल्ली वाले बच्चे हैं और यहाँ पे ऑल ओवर जितने भी इंडिया के बच्चे हैं उनको एक बात बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे गवर्नमेंट किस हद तक आप लोग की परसेंटेज को फिक्स करती है। जैसे कि आप लोग इस समय स्क्रीन पे देख रहे हो, ये दिल्ली गवर्नमेंट का एक परसेंटेज क्राइटेरिया फिक्स करा गया था पिछले साल 2020-21 के बच्चों के लिए कि वो अगर क्लास 11 के अंदर किसी भी स्ट्रीम को लेना चाहते हैं, साइंस, कॉमर्स और आर्ट्स को, तो उनके लिए यहाँ पे कितनी परसेंटेज की रिक्वायरमेंट होनी चाहिए। तो इस कंडीशन में आप लोग देख सकते हो। और एक बात और आप लोग को जान लेनी चाहिए कि जो दिल्ली गवर्नमेंट है उसके अंदर जितने भी स्कूल आते हैं वो सारे के सारे cbse एफिलिएटेड हैं। यहाँ पे cbse बोर्ड उनके अंदर जो है वो लागू होता है। तो इस कंडीशन में आप लोग ये जान सकते हो कि यार अगर गवर्नमेंट स्कूल के इन गवर्नमेंट स्कूल के अंदर अगर इतनी कम परसेंटेज क्राइटेरिया के अंदर एडमिशन हो रहा है तो आप लोग के जो अदर गवर्नमेंट है उसके अंदर भी आप लोग के परसेंटेज रिक्वायरमेंट जो है वो ज़्यादा नहीं और है, जो कि हम इस वीडियो के एंड में करेंगे। तो उससे पहले जान लेते हैं कि कितनी परसेंटेज की रिक्वायरमेंट होती है गवर्नमेंट स्कूल के अंदर। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि दिल्ली के अंदर अगर आप लोग गवर्नमेंट स्कूल में एडमिशन लेना चाहते हो, पिछले साल वाले बच्चों का ये क्राइटेरिया फिक्स था 2020-21 के बच्चों का, तो हम इस कंडीशन को मानते हुए चलते हैं कि कितनी परसेंटेज क्राइटेरिया फिक्स करी गई थी। तो आप लोग को 55% एग्रीगेट लाना पड़ता अगर आपको साइंस विद मैथ चाहिए, मतलब कि पीसीएम चाहिए आप लोग को, उसके अंदर आपके इंग्लिश में 50 होने चाहिए थे, स्टैंडर्ड मैथ में भी आपके 50 होने चाहिए थे और साइंस के अंदर भी आपके 50% होने चाहिए थे, मतलब कि 100 में से आपके 50 नंबर आने चाहिए थे। और एग्रीगेट टोटल मिला करके जितने भी सब्जेक्ट होते हैं उसमें आपकी 55% बैठनी चाहिए थी साइंस विद मैथ को लेने के लिए। और ये बहुत ही कम परसेंटेज क्राइटेरिया है, मतलब लगभग सभी बच्चे जो है वो इतनी परसेंटेज को एक्वायर कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि यार गवर्नमेंट स्कूल के अंदर कितनी कम तक आप लोग की परसेंटेज जा सकती है। दूसरा यहाँ पे विदाउट मैथ लेने के लिए भी आपको 55% चाहिए, इंग्लिश के अंदर आपके 50 होनी चाहिए और स्टैंडर्ड मैथ और आपके बेसिक मैथ होती है जो, इसमें दोनों बच्चों को कंसीडर करा जाता है। स्टैंडर्ड मैथ में आपके 40% होने चाहिए और अगर आपकी बेसिक मैथ थी तो आपके उसके अंदर 45% होने चाहिए और साइंस में आपके जो है वो 50% मार्क्स होने चाहिए। इस बात को ध्यान देना है। साइंस विदाउट मैथ लेने के लिए मतलब कि पीसीबी, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो। अब कॉमर्स विद मैथ वाले बच्चों के लिए यहाँ पे जो है वो भी थोड़ा सा कम परसेंटेज क्राइटेरिया, जैसे कि मैंने बताया था कि 5% तक आप लोगों को कम करा जाता है, तो 50% आपको लानी चाहिए एग्रीगेट कॉमर्स स्ट्रीम लेने के लिए, जिसमें इंग्लिश में आपके 45 होनी चाहिए, स्टैंडर्ड मैथ और स्टैंडर्ड मैथ में आप सभी लोग के 50% होने चाहिए और सोशल साइंस में आपके यहाँ पे जो है वो 45% होना चाहिए। इस बात का आप लोग को ध्यान देना है। अब यहाँ पे जो कॉमर्स विदाउट मैथ वाले बच्चे हैं, ठीक है, उन बच्चों को 50% एग्रीगेट लाना है। इंग्लिश और हिंदी के अंदर आपके फोर्टी, फोर्टी फाइव परसेंट होनी चाहिए, सोशल साइंस में आपके भी 45% होने चाहिए, तो आप लोग को जो है वो एडमिशन मिल जाता है। अब आर्ट्स वाले बच्चों का भी आप लोग यहाँ पे पढ़ सकते हो। अब मैं कुछ इंपॉर्टेंट बातें आप लोग को बता देता हूँ, उसके बाद आप सभी लोग इस वीडियो को एंड कर देंगे। तो वो इंपॉर्टेंट बात ये है, दिल्ली, अगर आप लोग दिल्ली में रहते हैं तो मैं आप सभी लोगों को प्रेफर करूँगा कि आप लोग एक बारी दिल्ली गवर्नमेंट स्कूल में जा करके ज़रूर चेक करना कि उसके अंदर आप लोग की जो फैसिलिटी है वो कैसी है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे मैं इतना जानता हूँ कि दिल्ली गवर्नमेंट स्कूल के जितने भी स्कूल हैं लगभग वो मतलब जो है उनके अंदर लैब फैसिलिटी, अगर आप लोग साइंस टीम को भी लोगे तो अगर आपकी परसेंटेज रिक्वायरमेंट कम है तो आप लोग को एक तो बेस्ट स्कूल मिल जाएगा स्कूल के अलावा उसके अंदर आपको लैब फैसिलिटी बहुत ही टॉप की मिलती है। स्कूल, मैं यहाँ पे तारीफ़ किसी की भी नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जो सच है वो आपको बता रहा हूँ। एक बार ही आप जा कर के चेक कर सकते हैं। यहाँ पे ये मत समझिए कि यार जो गवर्नमेंट स्कूल के बच्चे होते हैं वो मतलब जो है यहाँ पे सिर्फ आवारागर्दी करते हैं, नहीं, ऐसा अब नहीं है, ऐसा पहले हुआ करता था, ठीक है, ये इस बात को मैं भी मानता हूँ, लेकिन आज के समय में ऐसा बहुत ही कम हो चुका है। आप लोग हर एक स्कूल में जाकर के चेक कर सकते हो, ठीक है, मतलब जा कर के आप लोग चेक करना ज़रूर। अगर आप लोग क्लास टेन जैसे ही पास करोगे रिजल्ट आएगा तो एक बार जाकर ज़रूर चेक करना। मैं डेफिनेटली कह सकता हूँ कि आप लोग को मतलब जो है निराशा नहीं हाथ लगेगी, काफ़ी बच्चों का मूड भी आपका चेंज हो सकता है। लेकिन अगर आपका मन है प्राइवेट स्कूल में एडमिशन लेने का तो आप लोग ले सकते हैं, कोई यहाँ पे बाध्यता नहीं है। लेकिन यहाँ पे आपको बताना इंपॉर्टेंट था कि गवर्नमेंट स्कूल में कितनी कम तक आप लोग की परसेंटेज जा सकती है।
तो इसी के साथ आप लोग की ये वीडियो एंड होती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ, और ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है।